क्या सारा अली खान और विकी कॉशल ने खत्म की लुका चुपी 2 की शूटिंग? हेलो फ्रेंड्स आप देखने पॉडिग्रास स्ट्यूडियोज महिल सोरी का जयार दोस्ते सारा अली खान और विकी कॉशल की जोड़ी पहली बार परदे पर साथ दिखाई दे रही है वहीं विकी कॉशल और सारा दोनों ही एक बहतरीन आक्टर हैं इसलिए इनके आक्टरिंग स्किल्स और केमिस्ट्री देखने के लिए हर कोई बेताब हो रहा है इनकी फिल्म का नाम लुका चुपी 2 है अभी तक इसे रिवीर नहीं किया गया है लेकिन कहा जा रहा है कि ये फिल्म का सीक्वल है 2021 दिसमबर से सारा और विकी शूट के सिलसले में इन दौर में थे सोशल मीडिया पर दोनों की कई तस्वीरे भी शेयर की जा चुकी है फिल्हाल इस फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी है जिसके बारे में खुझ सारा लिखान ने ट्विटर पर पोस्ट किया है काफी दिनों से विकी कौशल और सारा लिखान की अपकमिंग फिल्म को लेकर बहुत सारी बाती चल रही है पर अब तक फिल्म का नाम ओफीशियल नहीं किया गया है सारा लिखान ने शूटिंग पूरी होने की जारकारी देते हुए ट्विटर पर एक फोटो शेर की है फोटो में विकी कौशल और सारा लिखान रोमैंटिक अधनास में एक दूसरे को देखते हुए नजर आ रहे है तस्वीर के साथ कैपशन में सारा ने लिखा नाम में क्या रखा है अभी तो रैप अप हुआ है इसका मतलब ये है कि फिल्मेकर्स अभी फिल्म का नाम ओफीशियल करनी की जल्द में नहीं है इससे पहले भी सारा लिखान ने इंस्ट्रिग्राम पर शूटिंग की तस्वीरे शेयर की थी जिसमें वो देशी अंदाज में ट्राक्टर चलाते हुए दिख रही थी कुछ वक्त पहले शारिभ हाश्मी ने इंस्ट्रिग्राम पर फिल्म के क्रू के साथ एक ग्रूप पिक्चर शेयर की थी तस्वीर में सारा लिखान और विकी कौशल के साथ पूरी क्रू टीम नजर आ रही है तस्वीरे शेयर करते हुए शारिभ हाश्मी निर्देशक समेथ क्रू के सारे मेंबर्स का शुक्र रियादा किया वही तस्वीरों में सारे चेहरे काफी कुछ दिख रहे थे जिसे देखकर पता चलता है कि सभी ने टाइम से शूट खत्म कर दिया है वही दोस्तों आपका बता दे कि लुका चूपी 2 में पहली बार ऐसा होगा जब इन दौर और बाकी शेहरों में शूट किया जा रहा है शूटिंग लोकेशन से बहुत ही जादा अमेजिन है सारा लिखान के अपकमिंग प्रोजेक्स की बात करें तो हाल ही में अतरंगी रे के बाद अब वो लक्षमन उतेकर की कॉमेडी ड्रामा में भी नज़र आने वाली है तो दोस्तों आप कितना वेट कर रहे हैं इस फिल्म का नीचे कॉमेंट सेक्शन में बताइए और इसी तरा के दूसरे अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारी चैनल बॉलिग्रास स्टुडियोज को